हे दोस्तों, आज थर्ड जनवरी 2023 मार्केट के अंदर आज बहुत ही ज़्यादा वॉलिटिलिटी हमें देखने को मिला, जहां पे फर्स्ट हाफ के एंड पे मार्केट में गिरावट हुआ और सेकंड हाफ होते होते वो सारे गिरावट हमें रिकवरी में चेंज होता हुआ नजर आया और Nifty 50 at the end closing दिया 18,232 पॉइंट पे लगभग 0.19% तेजी के साथ। तो उसके पीछे जो मेन रीजन है, आज सुबह सुबह डाउ जोन्स का फ्यूचर काफ़ी पॉजिटिव में ट्रेड कर रहा था। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ टाइम पहले जो कि डाउ जोन्स फ्यूचर के अंदर एकदम से तेज़ी देखने को मिला और इस वजह से हमने देखा कि निफ्टी 50 जो है सेकेंड हाफ में इतना तेज़ी देखने को मिला। और आज की डेट में कहीं ना कहीं दोस्तों यूएस मार्केट को और जो बाकी दूसरे मार्केट है कहीं ना कहीं फॉलो कर रहा है। सुबह की बात करें तो डाउ जोन्स की फ्यूचर को, शाम की बात करें तो ऑब्वियसली नैस्डैक डाउ जोन्स को फॉलो कर रहा है। और इसका जो इम्पैक्ट है ऑलरेडी हमें देखने को मिल गया ना केवल इंडियन मार्केट में बल्कि यूरोपियन मार्केट जो कि कुछ टाइम पहले ओपन हुआ। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि यूरोपियन जो इंडेक्सेस है, टॉप इंडेक्सेस जैसे कि डैक्स जर्मनी का मोस्ट इंपॉर्टेंट इंडेक्स अभी लगभग 1.30% ऊपर ट्रेड करा है। एफ टी एस ई 100 जो कि लास्ट डे हमने देखा था हॉलीडे की वजह से बंद था, आज एकदम शुरू से ही तेज़ी लगभग अभी 2% ऊपर ट्रेड कर रहा है। सी एस ई 40 यहाँ पे भी 1% के ऊपर तेज़ी, यूरो स्टॉक्स 50, F T S E M I B, I B X thirty five, ये सारे के सारे इंडेक्स अभी पॉजिटिव में ट्रेड कर रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें निफ्टी 50 का फ्यूचर, तो देखिए निफ्टी 50 तो अभी क्लोज हो चुका है 18,232 पॉइंट पे। निफ्टी 50 का जो फ्यूचर है अभी ट्रेड कर रहा है 18,288 पॉइंट पे। और उसके साथ साथ दोस्तों देखिए ये सारे अच्छे न्यूज़ के बीच में एक छोटा सा नेगेटिव न्यूज़ भी है। नेगेटिव न्यूज़ कौन सा, क्योंकि देखिए डॉलर इंडेक्स में फिर से हमें मैसिव गेन देखने को मिला, लगभग 1.27% ऊपर ट्रेड करे, जिस वजह से इंडियन करेंसी का वैल्यूएशन जो है वो बहुत ज़्यादा गिर चुका है। मतलब मैं खुद यहाँ पे 10-15 मिनट पहले ही मैं ट्रैक कर रहा था, यहाँ पे यूएसडी के अगेंस्ट में जो इंडियन करेंसी का वैल्यूएशन लगभग 83 रुपीज़ तक पहुँच गया था, मतलब ऑल टाइम लो। ठीक है, तो ऑब्वियसली कोई भी देश की करेंसी का वैल्यूएशन गिर जाना ऑब्वियसली उसकी इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा इंपैक्ट आता है। अब बात करेंगे दोस्तों कल मार्केट का ट्रेंड किस तरफ जा सकते हैं, तो देखिए इसके ऊपर दो कुछ आ, मतलब दो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे डिपेंड करेगा। एक आज शाम को उसके ऊपर अपडेट मैं आपको दे दूंगा डाउ जोन्स या नैस्डैक मतलब जो यूएस मार्केट का क्या हाल है। उसके साथ साथ कल सुबह डाउ जोन्स का फ्यूचर अगर पॉजिटिव में चला गया तो उस केस में कल निफ्टी पूरा पूरा कोशिश करेगा 18,250, ये जो इंपॉर्टेंट लेवल्स इसके पहले भी मैं आपको मेंशन किया था, याद होगा आपको, इसके आसपास आज तो पहुंच गया बट वहां पे रेजिस्टेंस फेस किया और कहीं ना कहीं उसके नीचे क्लोजिंग दिया। इसको ब्रेक करके ऊपर जाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर फर्दर मार्केट के अंदर रैली आना है तो। तो ऑब्वियसली कल पूरा पूरा कोशिश रहेगा निफ्टी फिफ्टी के लिए कि 18,250 के ऊपर भैया हम स्टेबल हो जाए। एक बार स्टेबल हो गया तो फर्दर दोस्तों यहाँ पे निफ्टी का नेक्स्ट टारगेट रहेगा 18,400 के ऊपर। इन केस अगर नीचे की तरफ गिरावट हुआ तो उस केस में देखिए आज जहाँ पे अच्छा सपोर्ट मिला, मतलब 18,150 के आसपास, पहले सपोर्ट लेवल कौन सा था 18,100, आज की डेट पे कहीं ना कहीं वो सपोर्ट लेवल थोड़ा ऊपर शिफ्ट हुआ है, 18,150 के आसपास आज हमें सपोर्ट मिल गया। तो जिस वजह से जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल होगा 18,150, तो ये हो गया नीचे सपोर्ट लेवल, ऊपर हो गया आपका टारगेट। मैं आपको बोल दिया कल अगर MARKET साथ दिया, यूएस MARKET पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया, कल सुबह अगर डाउ जोन्स का फ्यूचर पॉजिटिव में ओपन हुआ तो कल पूरा पूरा निफ्टी यहाँ पे कोशिश करेगा कि 18,250 के ऊपर अपने आप को मेंटेन करना यानी स्टेबल होना। फर्दर ऊपर के रह तो वो तो बात की बात है, बट इमीडिएट जो टारगेट होगा निफ्टी फिफ्टी के लिए 18,250 के ऊपर स्टेबल होना। अब बात करेंगे दोस्तों दूसरा और एक इंपॉर्टेंट शेयर जिसका नाम है LIC। तो 2022 में हमने देखा था इसका आईपीओ के थ्रू MARKET को लिस्ट हुआ था। शेयर आज लगभग साढ़े तीन परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया, ऑलमोस्ट सात सौ तैंतीस रुपये पे। तो अचानक से LIC की शेयर में इतना तेज़ी क्यों? तो उसके पीछे बहुत बड़ा रीज़न है। जैसे कि आप देख सकते हो कि LIC gets a boost as Kotak begins coverage. तो कोटक बिगिंस कवरेज बेसिकली एक ब्रोकरेज कंपनी है, raises target price to thousand. तो बेसिकली ये जो ब्रोकरेज कंपनीज द्वारा हज़ार रुपए का टारगेट दिया है LIC के अंदर, तो जिस वजह से ही हमने देखा आज शेयर के अंदर लगभग साढ़े तीन परसेंट के ऊपर हमें मूवमेंट देखने को मिला। बीच में हमने देखा था MARKET गिरावट होने के साथ साथ थोड़ा नीचे की तरफ मूव जरूर किया था। सेकेंड हाफ में MARKET में जैसे ही रिकवरी हमें देखने को मिला, तुरंत हमने देखा कि LIC की शेयर भी एकदम से बाउंस बैक किया और एकदम से ऊपर पहुंच चुका है लगभग सात सौ तैंतीस रुपये पे। तो अच्छी बात है, लगातार हमें रिकवरी देखने को मिला। लास्ट कुछ दिनों की बात करें तो देखिए पाँच दिन पे साढ़े छः सात परसेंट के आसपास रिकवर कर चुका। अब देखिए इसके पहले जब आईपीओ के थ्रू MARKET के ऊपर लिस्ट हुआ था तब हमने देखा था कि एक तो डिस्काउंटेड प्राइस में लिस्ट हुआ था और लिस्ट होने के बाद एकदम से शेयर में गिरावट हुआ था, लगभग साढ़े पाँच सौ छः सौ के भीतर शेयर पहुंच गया था। उसके बाद की बात करें तो देखिए लास्ट कुछ महीनों पे स्पेशली एक डेढ़ महीने पे देखिए शेयर काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे रिकवर कर चुका है। तो क्या आपको ये रिकवरी देख के इन्वेस्ट करना चाहिए अंधाधुन? बिल्कुल ही नहीं। मैं बार बार इसके पहले भी बोला हूँ, क्योंकि देखिए ये एक तो इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी है, इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी वैसे ही काफ़ी स्लो रिटर्न देता है। दूसरा ये एक मैच्योर कंपनी है जिस वजह से फ्यूचर की अगर हम बात करें ग्रोथ आपको काफ़ी स्लो देखने को मिलेगा। तीसरा ये एक पीएसयू स्टॉक है, पीएसयू स्टॉक वैसे ही बहुत ज़्यादा स्लो मूव करता है। हो सकता है कि ये दो चार न्यूज़ की वजह से एक दो दिन तीन परसेंट चार परसेंट ऊपर उछल गया, बट इसका मतलब ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा कोई ग्रोथ है, ठीक है। और चौथा पॉइंट ये है कि देखिए पीएसयू स्टॉक हो सकते हैं कि अच्छा रिटर्न नहीं देते, बट डिविडेंड काफ़ी अच्छा देता है। रिला यहाँ पे LIC की बात करें, इसका डिविडेंड यील्ड बहुत ही लो है। जब MARKET के ऊपर लिस्ट हुआ था उसके बाद एक ही बार डिविडेंड दिया था सिर्फ और सिर्फ एक रुपए का। जिस वजह से मैं आपको बोलूँगा लॉन्ग टर्म के लिए मैं हमेशा जो कि अच्छा रिटर्न देने वाला शेयर को प्रेफर करता हूँ, जो कि LIC देखिए सेफ कंपनी जरूर है, बट रिटर्न्स के मामले में I think यहाँ पे आपको नहीं जाना चाहिए। बाकी दोस्तों आपका डिसीजन होना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर है दोस्तों RVNL। तो आज RVNL अचानक से हमने देखा पाँच परसेंट की अपर सर्किट देखने को मिला। मतलब शुरू की बात करें तो थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ मूव किया, वहाँ पे नॉर्मल ट्रेड हुआ, बट एक्चुअल में जो हमें पाँच परसेंट अपर सर्किट देखने को मिला, फिर देखिए पूरा का पूरा अपर सर्किट में शेयर क्लोजिंग दिया। तो उसके पीछे भी एक बहुत बड़ा रीज़न है। रीज़न कुछ ऐसा है कि IIFL securities, जो कि ये भी एक लिस्टेड कंपनी है, तो IIFL securities जो कि एक ब्रोकरेज कंपनी भी है साथ साथ sees hundred percent upside in this seventy rupees share. तो बेसिकली यहाँ पे RVNL के ऊपर दोस्तों टारगेट दिया लगभग सौ परसेंट। मतलब इनके अनुसार, इनके जो स्टडी है यहाँ पे IIFL securities की स्टडी के अनुसार जो RVNL share है ये टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री मतलब 2023 के अंदर लगभग 100% का यहाँ पे रिटर्न कमा के दे सकता है अपने शेयर होल्डर को। तो जैसे कि आप देख सकते हो बाइंग की रिकमेंडेशन तो एक तो दिया, उसके साथ साथ जो टारगेट प्राइस दिया वो टारगेट प्राइस दिया लगभग एक सौ तीस रुपये पे भैया, मतलब लगभग देखा जाए नब्बे सौ परसेंट ऊपर। मतलब कल की बात करें तो शेयर का क्लोजिंग प्राइस था 68, तो उसके अकॉर्डिंग बात करो तो लगभग 95-100% के आसपास ये टारगेट दिया। तो दोस्तों आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि ये जो टारगेट प्राइस दिया है यहाँ पे ब्रोकरेज कंपनीज द्वारा, क्या ये जस्टिफाइड करता है या आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे ज़्यादा लग रहा है। I think देखिए कंपनी अच्छी कंपनी नो डाउट, अगर बजट में रेलवेज के ऊपर बहुत बड़ा कोई यहाँ पे घोषणा होता है तो ऑब्वियसली शेयर मूव करेगा, बट इमीडिएटली 130 तक पहुंचना थोड़ा सा टफ रहेगा। हाँ, सौ रुपये का टारगेट ये जरूर अचीव कर सकते हैं। बट देखिए शेयर लास्ट कुछ महीनों से काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे मूव कर चुका है और उसके साथ साथ ऑब्वियसली पीएसयू स्टॉक भी है, डिविडेंड कंपनी अच्छा देती है, ये इसका खासियत है। तो यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा थोड़ा सा वेट कर जाइए, बाकी दोस्तों आपके ऊपर यहाँ पे डिपेंड करता है। नेक्स्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है DEEPAK nitrite. तो आप आ, मतलब आप लोगों ने बहुत ज़्यादा यहाँ पे कमेंट किया था कि सर DEEPAK nitrite को कुछ बताइए, क्योंकि DEEPAK nitrite का शेयर आज एक बहुत आज हो सकता है कि DEEPAK nitrite को कोई बहुत बड़ा तेज़ी देखने को नहीं मिला, बट एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल को ब्रेक करके ऊपर जाकर क्लोजिंग दिया, जिसके नीचे बार बार हमने देखा था शेयर पहुंच गया था एकदम से गिरावट होने का सबब है 2000 का लेवल। तो DEEPAK nitrite के ऊपर इसके पहले भी मैं बुलिश था, आज भी बुलिश हूँ, बट हाँ एक चीज़ आपको ध्यान में होना चाहिए कि ये शॉर्ट टर्म वाला शेयर नहीं है, क्योंकि शॉर्ट टर्म में केमिकल सेक्टर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है। इवन लास्ट तीन चार क्वार्टर उठा के आप देख सकते हो कि DEEPAK nitrite जैसे बड़े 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 केमिकल सेक्टर की कंपनी भी इतना स्ट्रगल किया, इसका नेट प्रॉफिट ड्रॉप हुआ, इसका मार्जिन ड्रॉप हुआ, आरती इंडस्ट्री का भी हुआ, सेम टू सेम हमें देखने को मिला बहुत सारे ऐसे अलग अलग केमिकल सेक्टर की स्टॉक्स के अंदर। तो टेम्प्रेरी पर्पस यहाँ पे इन्वेस्ट मत करना, अगर आपका लॉन्ग टर्म पर्पस है तभी जाके इन्वेस्ट कीजिए, लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा आपको रिटर्न मिल सकता है। बात करेंगे लास्ट एंड फाइनल शेयर, इसके ऊपर भी आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था, कुछ बताइए। शुरू करेंगे, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। HDFC life, तो बेसिकली एच डी एफ सी आज, अच्छा आज देखिए ना केवल HDFC life बल्कि उसके साथ साथ S B I life, even हमने देखा अभी कुछ टाइम पहले एल आई सी के अंदर भी काफ़ी तेज़ी देखने को मिला। तो बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हो एस बी आई लाइफ भी दो परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया, HDFC life भी लगभग साढ़े चार परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। इवन आज हमने देखा कि एल आई सी भी लगभग यहाँ पे कितना था, साढ़े तीन परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। तो देखिए ये सारे जो इंश्योरेंस सेक्टर की स्टॉक है लास्ट कुछ टाइम से कुछ खास रिटर्न नहीं दिया था। जैसे कि आप अब देख सकते हो छः महीने पे काफ़ी वॉलेटाइल रहा, बीच में तो बहुत ज़्यादा गिर चुका था। अब देखिए हर एक कंपनी का भी रिजल्ट आउट होगा जनवरी फरवरी के महीने पे, तो उसके पहले बस एक, एक यहाँ पे प्राइस एडजस्टमेंट आपको देखने को मिला। बट अगर आपको इन्वेस्ट करना है इंश्योरेंस सेक्टर में, मैं हमेशा आपको प्रेफर करूँगा और मेरा फर्स्ट चॉइस रहेगा एस बी आई लाइफ के अंदर कीजिए, क्योंकि ये सारी कंपनी देखिए अच्छी है, चाहे हम एल आई सी की बात करें, HDFC life का बात करें या एस बी आई लाइफ की बात करें, बट रिटर्न्स के मामले में जब बात होता है उस केस में एस बी आई लाइफ कहीं ना कहीं दोस्तों एक स्टेप आगे है ये सारे जो इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी से। तो जिस वजह से मेरा चॉइस रहेगा एस बी आई लाइफ के अंदर कीजिए। बाकी आप अगर ऑलरेडी इसमें किया HDFC life के अंदर इन्वेस्ट, आराम से यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। बाकी दोस्तों आपको कोई शेयर के बारे में जानकारी पाना है, पूछना है मेरे से, कमेंट के थ्रू आप पूछ सकते हो। इस वीडियो को यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।